नमस्कार ख़वरों के ख़वर में आपका सौगत है महराश्ट की उद्धव ठाकरे सरकार को आज दो ऐसे बड़े बड़े चटके लगे हैं जिससे सिव सेदा के राश्ट्रिय प्रवक्ता और बड़बोले नेता संजय राउट गाली गलोच की भाशा पर उतर आये और उन्होंने कुछ ऐसे ऐसे कॉंस्पिरेसी थियोरीज देना शुरू कर दिया कि जिसे आप सुनेंगे तो आप भी दंग रह जाएंगे आज जसा के हर दिन होता है संजय राउट टीवी कैमरे के सामने अवतरित हुए और उन्होंने एक संसनी खेज दावा किया किरीट समया जिनके कारणामों की वज़ा से जिनके सबूतों की वज़ा से जिनके आरोपों की वज़ा से पूरी के पूरी अगारी सरकार थरथरा उठती है उन पे एक आरोप लगाया कि वही ये तो प्रजेंटेशन देने जा रहे हैं किस बात का प्रजेंटेशन देने जा र रच रही है और उनके पास वो सारे दावे जो वो कर रहे हैं उनके सबूत हैं और यह जो किरीट समया है कुछ बिल्डर्स के साथ मिलके, कुछ बगयदा इंड्रस्टिर्स के साथ मिलकर वो प्लैन बना रहे हैं कि मुमबै को कैसे लूटा जाए, कैसे मुमबै को एक जिस तरह से दिल्ली है, चड़ी कड़ है, यूनियन टिरिटरी बना दिया जाए और महराज से मुंबे को अलग कर दिया जाए ये जो दावा है इस दावे में क्या सचाई है ये तो मैं आपको आगे बताऊंगा लेकिन सबसे बड़ी बात कि अचानक से ऐसा क्या हुआ कि सिर्व से ना इस तरह की कॉंस्परेसी थेयरी को दुनिया के सामने आगे लाकर के रखी उसके पीछे की कहानी कुछ घंटे पहले घटी वो ये कि ये जो बीमसी के एक स्टैंडिंग कमीटी के जो चीफ है ये स्वंत जाधर उनके यहाँ एक बहुत बड़ी कारवाई हुई एक तो पहले से ही सिपसे ना बौकलाई हुई थी क्योंकि नो फ्लैट्स नो संपत्ति संजे राउत के अभी हाल में सीज हुई लेकिन आज इससे भी बड़ी कारवाई हो गई ये स्वंत जाधर के एक तालिस संपत्तियों को कुर्क कर दिया गया वो क्यों क्योंकि इनके उपर आरोप चल रहे थी भरस्टाचार के कि किस तरीके से पैसे का आदान प्रदान हो रहा था और उसमें एक जगह उससे पूछ ताज के दौरान उसने इस बात को वो कागज में मिला किनोंने दो करो रुपे मातोश्री को दिये थे और ये मातोश्री क्या है ये पूरी दुनिया जानती है और अब जब से ये कारवाई यस्वन जादब के घर हुई वहाँ हलकम बचा हुआ है क्योंकि पता नहीं अब आगे यस्वन जादब अपने आपको बचाने के लिए क्या करे पिछली बार जब पूस्ता चल रही थी तो इंकम टैक्स डिपार्टमेंट के अधिकारियों को एक डारी हाथ लगे थी कि कहां कहां पैसे भेजे जा रहे हैं जिसमें मालुम चला कि दो कड़ो रुपे और पचास लाख की एक घड़ी मातोश्री के नाम डाला हुआ है जब उनसे पूछा गया कि यह मातोश्री कौन है बलो यह मातोश्री मेरी माँ है अब उसका भी इन्विस्टिकेसिन चल रहा है अब यह जस्वन जादब यह कैसा स्रवन कुमार है जो अपनी माँ को पचास लाख की घड़ी देता है दे सकता है लेकिन माँ को गिफ्ट भी है और डायरी में लिखता भी है यह तो बड़ा अनुहोनी है लेकिन जो आज खबर आई उससे पता चला कि कुल 41 संपत्यों को कुर्क किया गया है जिसमें बांदरा के 5 कड़ों रूपे का एक प्लॉट भी सामिल है और इसके अलाबा भाय खला में 31 फ्लैट और बांदरा मे टैक्स चोरी की वज़़श से हो रही है जो लूट बियमसी कें अंदर मच्ई भी थी उसका हिसाब लिया जा रहा है और यह सारी संपत्यी जाने के बार यस्वन जयादव की इस्तिती क्या होगी क्या मनोदसा होगी वो क्या-क्या उगलेगा क्या बोलेगा और उसकी वज़ राउत के भी फ्लैट जो हैं वो बकैदा जब्ट कर लिए गये हैं तो ये खबर जैसे ही आई सिर्व से न के पूरे सो कसकते हैं कि पार्टी के अंदर हलकंप मच गया कि ये कारवाई पे कारवाई लगातार होती चली जा रही है रुक कोई नहीं रहा अब ये एक दिन पहले स प्रधान मंत्री से मिले बकॉल सरत पवार उन्होंने बताया कि जो कारवाई की जा रही है वो ठीक नहीं है उसके जिम्मेदारी प्रधान मंत्री मोदी ले तो ऐसा लग रहा है कि प्रधान मंत्री मोदी ने कह दिया हुआ कि मैं जम्मेदारी लेने के लिए तैयार हूँ औ वो कारवाई में कमी नहीं आ रही है तरसल वो कारवाई और ज्यादा तेज हो गई मतलब सरत्पवार के सारे एटेम्ट्स सौदेबाजी के वो फेल होते हुए नज़र आ रहे हैं तो एक वज़ा ये दूसरी वज़ा एक और सीबी आई से पूछताच के डर के मारे अनिल देश्मुख इस उगाही मसले में जो फसे हुए हैं अर्थर रोड जेल के अंदर हैं वो नए नए तरकीव नए नए बहाने लेकर के कि किसी तरीके से ये सीबी आई का पिंड छूटे सीबी आई कह रही है कि चार सो कडोल का मसला है एडी ने कोट में लिखके दिया कि ये जो पूरा बार और रेस्टरेंट वाले से जो उगाही का धंदा चल रहा था उसका मास्टर माइंड वो अनिल देश्मुख है उसके कहने पे उसके इसारे पे उसके आदेश पे ही ये सचिन वाज़े बार मालिकों और रेस्टरेंट मालिकों से पैसे उगाही किया करता था मतलब उधर अनिल देश में कोई रिस्पाइट नहीं बालुक चला कि उन्होंने एक कहानी बना दी कि मैं बात्रूम में गिर गया हमारी उमर भी हो गई बहतर साल का हो गया हूं मैं हमें जमानत दे दी जाए तो वो पहुंचे थे कोट कोट जब पहुंचे तो आज कोट में भी उसको बड़ा जटका लगा उन्हें ने कहा कि हेल्थ ग्राउंट पे हमें दिया जाए जमानत बहुत दिन हो गए जेल के अंदर और ये सारे लोग वही हैं जो अरनब गोस्वामी को जेल के अंदर डालने में सब सामिन थे लेकिन जच साहिबा ने क्या कहा जच साहिबा ज़स्टिस अनुजा प्रभू देशाई not only in this case but in a number of cases the accused are languishing in jail for years so keeping them inside and taking up this matter मतलब देजमुक के स्प्ली को will not be right the court will take up those cases wherein there is a medical emergency or there is death in the family however now every matter comes citing medical emergency and then lawyers argue on merits this is not correct you cannot take the court for granted the court is also angry they have told you that the medical emergency is bad you are 32 years old and you are given to the age of age so the court has asked you to tell you what is the specific problem what is the law and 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 the law in jail in the past 20s इसलिए हो रही है क्योंकि अनिल देश्मुख सी बी आई को फेस नहीं करना चाहते जिस तरीके से वो एडी से बच रहे थे एडी के पास वो जब समन पे समन उनको जाता था वो कभी लोवर कोर्ट तो कभी सेशन कोर्ट कभी हाई कोर्ट तो कभी सुप्रिम कोर्ट जहां तहा उन्होंने हाथ पैर मारा आगे किसी तरीके से वो बच जाएं लेकिन होना वही है जो किस्मत में लिखा है डिवाइन जस्टिस है ये वक्त का पहिया है जो उल्टा घूम रहा है अनिल देश्मुख के लिए और अनिल देश्मुख को जेल जाना पड़ा तो ये दो जटके जो लगे एक सिर्फ सेना के बीमसी के स्टैंडिंग कमिटी के चीफ यस्वन जादव के घर संपत्ती का कुर्खोना और दूसरा अनिल देश्मुख के बेल को रिजेक्ट कर जाना बेल प्ली को और एक सब्ताक के मतलब अब 15 दिन तक वो सीबी आई के कस्टेडी में कि वही उसको दिल्ली मतले करके जाना मुंबही जागर के पूश्ताच कर लो क्योंकि यह प्ली लगारे में तवित खराब है तो यह दोनों चीजें दोनों जटके जो लगें तो अब सिर्फ सेना की परिशानी ये बढ़ रही है कि अब क्या किया जाए सामने बीमसी का चुनाओ है अगर इसी इस्तिती से सिर्फ सेना और अगारी सरकार के लोग बदनाम होते रहेंगे भरस्टाचार के मसले में इस तरह से उनका नाम आता जाएगा और चुनाओ से पहले अगर ये मसला शान्त नहीं हुआ तो बीमसी में सिर्फ सेना को अपनी जमानत बचाने में भी दिक्कत हो जाएगी क्योंकि दूसरी तरफ से ये राज ठाकरे वो इनको माईग्रेन दे रहे हैं सरदर्द बने हुए हैं कभी वो लॉड़ स्पिकर उठा दे रहे हैं कभी कुछ और उठा दे रहे हैं और ये कि राज ठाकरे और बीजेपी गटबंदन करने जा रही है सिर्फ से ना बीमसी एलक्षन में पूरी तरीके से अलग थलग हो जाएगी तो इसलिए नया पासा फेका गया जिस तरीके से महाभारत में सकूनी पासा फेका करता था तो आज संजराओत में पासा फेक दिया कि ये महर सार्श की समिता मुंबई का पहचान है मुंबई की जो आइडिनिटी है उसके उपर ही बीजे पी हमला कर रही है मुंबई को महराज से अलग करने की साजिस रची जा रही है ऐसी कोई जिक्र नहीं ऐसी कोई चर्चा नहीं ये कोई बच्चों का खेल नहीं कि मुंबई को आप किसी राज सेलक कर दे लेकिन फिर भी आपको लोगों की भावनाओं को भड़काना है कि ताकि ये जो मराठा मनुस हैं वहाँ पे उनको लगे कि नहीं नहीं बीजेपी बड़ा गलत कर रही है तो आपने ये पासा फेख दिया अगर संद्राओत के पास कोई सबूत होता तो वो सबूत आज ही वो दे दिये होते हैं संद्राओत आज तक कई सारे आरूप लगा चुके किसी का सबूत वो जिसको कह सकते हैं कि वो खाड़ा नहीं उतरा है आरूप लगाना आसान है आरूप को साबित करना बड़ा मुश् और अब जब चारों तरफ से सिर्फ से ना फस गई है तो एक नया सगूफा ठेका गया है कि मुंबई खत्रे में है भारती जनता पार्टी मोधी सरकार प्रधान मंत्री मोधी मुंबई को अलग करना चाह रहे हैं महरास से तो ये पैतर बाजी महरास्ट की जनता भी देख रही है महरास्ट की जनता ये भी देख रही कि सरकार कैसे चल रही है महरास्ट की जनता ये भी देख रही है मुंबई की जनता ये भी देख रही है कि बीमसी में कितना लूट खसोट चल रहा था मुंबई की जनता ये भी देखेगी कि जो भारती जनता पार्टी है वो मुंबई के लिए क्या कर रही है महराश्ट के लिए क्या कर रही है देविन फंडविस वो क्या कह रहे हैं मतलब बैक फूट पे अगारी सरकार कई सारे विरुदाभास और कंटर्डिक्शन की वज़े से और लेडी ये लोग एक दलदल में फस्ते चले जा रहे हैं और जिस तरीके से कारवाई हो रही है तमाम सरत्पवार उद्दव ठाकरे और तमाम लीडर्स के कोशिशों के बाब जो जो सिंटल एजेंसिया हैं उनका एग्रेशन उनकी कारवाई में कोई कमी नहीं आई है और इ एक तरीकेपिकल टीवी हमारे वीडियो को लाइक कीजिए शेर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए धन्यवार